नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Dream Dose में। सो ये आपका 8 नंबर का Practice Set होगा bihar daroga mains के लिए और enforcement एसआई के लिए। पेपर हम लोग ने एनालाइज कर लिया है तो हमें ये पता है और मैंने आपको ऑलरेडी अपलोड करके डिटेल में बताया है कि क्या पढ़ना है और किस तरीके से चीज़ों को पढ़ना है, ताकि आप 100% not only exam crack करो, ताकि आप अमोंग the topper list में हो। ठीक है, देखो एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, अगर आप ये किसी भी पेपर को अगर आप दे रहे हो तो एक चीज़ आप ध्यान रखना, वो आपको क्या ध्यान रखना है कि दो सब्जेक्ट जो आपको डिटेल्स में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है, वो है आपका सबसे इंपॉर्टेंट हिस्ट्री। ठीक है, हिस्ट्री के क्वेश्चंस आपको बहुत डिटेल वाले भी पूछे जा सकते हैं, मतलब एक क्वेश्चन होगा उसके 4 ऑप्शन होंगे, ठीक है, उसमें आपको एलिमिनेशन करना होगा कि कौन सा सही है कौन सा गलत। तो हिस्ट्री के जो सब मतलब जो भी क्वेश्चंस होंगे आपके, और बता देता हूँ, हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस होंगे वो आपको डिटेल मतलब हिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़ना है बिहार के जितने भी एग्जाम है। ठीक है, सिमिलरली पॉलिटी भी आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। सबसे बड़ा जो एक्सेप्शन यहाँ हमने देखा और पेपर एनालिसिस करने के बाद हमें मिला है वो है हमारा साइंस के क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस होंगे, मतलब आपको साइंस के हर टॉपिक कंप्लीट करने पर डिटेल में नहीं करना, एकदम बेसिक्स क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, तो इसमें साइंस वाले को काफ़ी हेल्प मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं आज का Practice Set. इस कोर्स को ज्वाइन नहीं किया हो, अगर आप चाह रहे हो कि दरोगा मेंस इस बार आप किसी भी तरीके से चुको ना, सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका मैथ्स एंड रीजनिंग। ठीक है, अगर 20 क्वेश्चन 22 क्वेश्चन तो आपका श्योर है कि 22 से 25 क्वेश्चन आएगा। अगर आप इसमें मैक्सिमम स्कोर करना चाहते हो तो कल ऐसे भी आपका एक नया शेड्यूल आएगा, ठीक है, पूरा का पूरा एक टाइम टेबल आएगा कि हम लोग यूट्यूब पे कैसे वीडियो करने वाले हैं, ताकि 100% इंश्योर हो जाए आपका जॉब। ठीक है, बट अगर आप मैथ्स एंड रीजनिंग एकदम डिटेल में आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हो तो ये नंबर है, आप यहाँ हमें कॉल कर सकते हो। स्पेशली आप मैसेज कीजिएगा, कॉल तो पॉसिबल नहीं होगा तो आप मैसेज कर लीजिएगा। और ये ग्रुप में अभी बैच 2 जो चल रहा है, ठीक है, उसमें आप ज्वाइन जरूर कर ले अगर आप bihar daroga mains निकालना चाहते हो। ठीक है, बहुत लोग जुड़े हुए हैं तो आप क्यों पीछे रहोगे, आप भी ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, नॉमिनल चार्जेस जो रखा हुआ है। देखो तो पहला क्वेश्चन देखो, जो लास्ट हम लोग ने वीडियो किया था उसमें बहुत सारे क्वेश्चन मैंने बोला था कि प्रीवियस ईयर के। ठीक है, तो एक चीज और हम लोग अभी से क्या करके चलेंगे, मैक्सिमम क्वेश्चन एनालिसिस किया। फिर से वही बात बोला हूँ, कुछ लोग ऐसे होते हो जो 10 भी एग्जाम एक साल में क्रैक करते हैं। ठीक है, 10 in the sense I am talking about, मैंने लास्ट स्तुति खंडवाल के बारे में बताया था कि जो one of the toughest exam जो था उन्होंने मतलब कि मैं क्लास 12 का जो एग्जाम्पल लेके बताया था, ठीक है, 10 तो था ज़्यादा ही हो गया, ठीक है, अराउंड 7 एंड 8 उन्होंने एग्जाम क्रैक किया था। ठीक है, तो किस तरीके से क्या A to Z मैंने डिकोड किया था कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एग्जाम का मांग कि एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हैं, एकदम बीपीएसएससी के पैटर्न पे हम लोग करेंगे, जो बिहार दरोगा चाहे बिहार enforcement एसआई में आपको पूछा जाएगा। देखो, वह पदार्थ जो ठोस के रूप में द्रव्य अवस्था से कम घनत्व वाला होता है, मतलब वो जब सॉलिड होता है, ठीक है, सॉलिड होता है, और द्रव मतलब आपका जब वो लिक्विड होता है, ठीक है, तो घनत्व जो होता है उसका लिक्विड स्टेट में, मतलब द्रव्य अवस्था में क्या होता है कि ज़्यादा घनत्व होता है कंपेयर टू आपका सॉलिड स्टेट में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, तो ये है आपका वाटर, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखोगे, वाटर, ठीक है। यहाँ कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ब्रोमीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्या आपका नॉन मेटल। देखो अगर आपको पूछे कि रूम टेम्परेचर पे कौन सा ऐसा धातु है, ठीक है, मतलब कौन सा ऐसा एलिमेंट है, ठीक है, कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो आपका लिक्विड फॉर्म में रहता है, तो नॉन मेटल अगर बोले, ठीक है, कि कौन सा नॉन मेटल है जो आपका लिक्विड फॉर्म में रहता है, वो है आपका ब्रोमीन। क्या ब्रोमीन एक ऐसा एलिमेंट है जो रूम टेम्परेचर पे क्या होता है आपका लिक्विड फॉर्म में रहता है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है रूम टेम्परेचर पे, याद रखिएगा। एल्यूमिनियम का आप हमेशा इसका एटॉमिक नंबर बहुत बार पूछा जाता है, तो आप याद रखिएगा इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो 13। फिर से याद करवा तो कैसे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, तो 13 होता है और ये एक मेटल है, ठीक है। इतना चीज आप याद रखोगे यहाँ से, इसका आंसर हो जाएगा आपका H2O। Phycology किसका अध्ययन है, इसमें आपको साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा देखने को, मतलब कुछ क्वेश्चन जो होंगे इनिशियली साइंस को देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो हम लोग ने प्रीवियस ईयर जो मैंने बताया था, हम लोग कौन सा अभी फॉलो करें, एनफोर्समेंट एसआई का पेपर कर रहे थे और हमारा बीएसएससी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो कर रहे थे। प्लस मैं हर दिन हिस्ट्री के स्पेशली क्वेश्चंस, अच्छे क्वेश्चंस डालूंगा, ताकि मतलब किसी भी तरीके से आपका मतलब कोई कसर ही नहीं छूटे, ठीक है, मतलब एकदम पैटर्न के पे चलेंगे हम लोग। तो देखो फाइकोलॉजी, ठीक है, तो देखो दो चीज़ आप याद रखना, एक होता है फाइकोलॉजी और एक होता है आपका माइकोलॉजी, ठीक है। तो जो फाइकोलॉजी, पहला क्वेश्चन आता है कि स्टडी किस चीज़ के स्टडी को हम लोग फाइकोलॉजी बोलते हैं, ठीक है, फाइकोलॉजी, तो ये होता है शैवाल, शैवाल मतलब एल्गी, तो study of algae that is आपका शैवाल। तो स्टडी ऑफ शैवाल जिसको हम लोग बोलते हैं फाइकोलॉजी, बेटर इंग्लिश में भी याद करके रखिए क्योंकि ये वर्ड इंग्लिश है, ठीक है। फाइकोलॉजी होता है स्टडी ऑफ एल्गी, ठीक है। वही अगर आप मैं बोलूँ कि कवक का मतलब कि फंगस का स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं, तो आपका क्या बोलते हैं हमको, माइकोलॉजी, ठीक है। तो माइकोलॉजी ये बहुत बार पूछा गया, ठीक है। तो फाइकोलॉजी एल्गी और माइकोलॉजी आपका कवक मतलब फंगस। आप इसको कुछ भी ट्रिक से याद रख सकते हो, हमेशा कन्फ्यूज होगा। तो मैंने इस तरीके से याद रखा कि वो लड़का जो है ना बहुत फेंकता है यार, वो लड़का पूरी तरीके से पूरा अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि वो बहुत फेंकता है, तो अलग से एल्गी और फेंकता है से फाइकोलॉजी, ठीक है। तो दूसरा आपको याद रख लेना फंगस का माइकोलॉजी, फंगस को कवक बोलते हैं और शैवाल को एल्गी, मतलब वो आप समझ सकते हो इतना, ठीक है। तो इसका जो जगह फाइकोलॉजी मतलब क्या होता है, किसका स्टडी को बोलते हैं, तो शैवाल की स्टडी को।
टोटल आज 30 क्वेश्चन है, आप मुझे प्लीज़ नीचे कमेंट करो। आज मैंने 30 ही लिया है, ठीक है, टाइम का थोड़ा इशू था, पर जितना देखो सिर्फ मुझे क्वेश्चंस नहीं लेने, मुझे अच्छे क्वेश्चंस और अच्छे क्वेश्चंस आपको करवाने, ठीक है। नहीं तो क्वेश्चंस लेने में क्या है, 10 मिनट में 50 क्वेश्चन सेट कर देंगे, पर वो क्वेश्चंस लेने जहाँ से अगर मैं 30 क्वेश्चंस लिया हूँ आज, तो हाँ ये चांसेस है कि हाँ 5 से 6 क्वेश्चन हाँ यहाँ से आने के चांसेस है, या मतलब इस लेवल के क्वेश्चन है जो आप अपकमिंग जितने भी एग्जाम है यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो 30 क्वेश्चन है आपके, प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपने कितना स्कोर किया। आज का जो कटअप रहेगा वो रहेगा 27, क्योंकि बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस है, ठीक है। भूमिचरों में तीव्रता स्तनधारी सबसे कौन है? अगेन ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए, इसका सही आंसर है चीता। निम्न में से कौन सा एक मादा लिंग हार्मोन है? लिंग हार्मोन या सेक्स हार्मोन भी इसको बोल सकते हो इनडायरेक्टली, ठीक है। तो कौन सा है? तो ये है आपका प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। और याद रखिएगा इंसुलिन क्या है? इंसुलिन भी एक हार्मोन है जो कहाँ से निकलता है? पेनक्रियाज से निकलता है, ठीक है। अगर इंसुलिन बनना बंद हो जाएगा तो क्या हो जाता है, कौन सा बीमारी हो जाएगा? तो आपको डायबिटीज हो जाएगा, ठीक है। तो इंसुलिन कहाँ से निकलती है? तो पेनक्रियाज से निकलती है, ठीक है। ये एड्रेनलिन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पूछे कि इमरजेंसी हार्मोन किसको बोला जाता है तो एड्रेनलिन। जैसे कि ब्लड प्रेशर को कौन कंट्रोल करता है तो एड्रेनलिन। इमरजेंसी हार्मोन किसको बोला जाता है तो एड्रेनलिन। जो भी मुख से मैं बोलता हूँ वो क्वेश्चंस आए हुए हैं, दिमाग में जरूर रखिएगा। और जैसे कि मेलाटोनिन दिया हुआ है, मेलाटोनिन क्या होता है? जो हमारा कलर जो होता है बॉडी का, जैसे कि हमारा कलर है काला है गोरा है, तो वो किस पिगमेंट के कारण होता है, किस चीज़ के कारण होता है? तो जो हमारा बॉडी में मेलाटोनिन होता है उस पर ही डिपेंड करता है हमारे। तो पूछेगा कि किस पे डिपेंड करता है हमारे बॉडी का कलर, तो वो है आपका मेलाटोनिन। इंसुलिन क्या है, जिससे मतलब अगर इंसुलिन बनने से ही क्या होता है कि जो ब्लड में जो शुगर का लेवल है वो कंट्रोल में रहता है। और एड्रेनलिन जो ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है, और इसको हम लोग इमरजेंसी हार्मोन भी बोलते हैं। प्रोजेस्ट्रॉन ये एक फीमेल हार्मोन है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस तो मैं आपको ऐसे ही बता दूंगा, आप बस सही से सुनते रहिएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा एक संरक्षित जीव मंडल है? संरक्षित मतलब आप समझ लो कि नेशनल पार्क है, ठीक है। नेशनल पार्क हो गया या टाइगर रिजर्व हो गया, तो ये सब जहां संरक्षित करके रखा जाता है। तो नंदा देवी, आप देखो नगर होल, ठीक है, ये नगर होल, ठीक है, और ये बांदीपुर, ये दोनों आपका नेशनल पार्क है। इवन ये नगर होल टाइगर रिजर्व भी है। तो ये दोनों जो है आपका कहाँ है? ये कर्नाटका में है, ठीक है। ये याद रखिएगा, बहुत बार ये बांदीपुर, बांदीपुर तो मतलब बहुत बार पूछा गया। सिमिलरली नगर होल, तो नगर होल और बांदीपुर में इसको ट्रिक से याद कर पाऊंगा, ठीक है, you no need to worry, but at least अभी आप याद रखो कि दूसरा बार जब आप सुनो तो पूरा दिमाग में ड्रिल हो जाए। तो ये आपका बांदीपुर और नगर होल जो है आपका कर्नाटका में है, आपको अच्छे से याद रखना है। काजीरंगा जो है ये आपका असम में है, ये सब नेशनल पार्क है। ये किस लिए फेमस है काजीरंगा? तो वन हॉर्न राइनो के लिए। और ये नंदा देवी क्या है? ये एक पर्वत है, आपको पता है। तो यहाँ पूछा कि कौन सा नहीं है, तो नंदा देवी जो है एक डेफिनेटली एक पर्वत है, तो ये आपका नेशनल पार्क नहीं है, ठीक है। लघु गणक इनके द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया I think, ठीक है। तो इसको आप मुझे कमेंट करोगे, ठीक है।
कि इसका आंसर क्या है, नीचे आप कमेंट करोगे, ये आपका क्वेश्चन ऑफ the day, क्योंकि ये मैंने पहले भी आपको करवा रखा है एक बार, ठीक है। देखता हूँ कितने लोगों को याद है। ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था? अगेन ये आपको डायरेक्टली रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर ये आपका मोहम्मद यूनिस। महामान, ठीक है, के नाम से किसे जाना जाता है? ठीक है, महामाना के नाम से किसे जाना जाता है? तो मदन मोहन मालवीय के को जाना जाता है महामाना के नाम से, ठीक है। निम्न में से कौन, ठीक है, जल में, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। हिस्ट्री के क्वेश्चंस फिर आपको हर दिन मैं हिस्ट्री के क्वेश्चंस लूंगा, स्पेशली जो आपको एक हिस्ट्री में आपको बूस्ट देगा, ठीक है। निम्न में से कौन जल में घुलने पर विद्युत का चालन नहीं करेगा? अब देखो एक चीज आपको समझ में आना चाहिए, जब भी थोड़ा सा साइंस के क्वेश्चन में थोड़ा समझ लिया करो, ठीक है। जैसे कि बोले कि किसी चीज को अगर मैं पानी में मिला देता हूँ, ठीक है, तो ऐसा क्या चीज़ को मिलाऊं कि फिर पानी में मिलाने के बाद वो क्या करे कि विद्युत का मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट ना करे। तो देखो नींबू, नींबू क्या होता है, खट्टा होता है, तो डेफिनेटली इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होगा, ठीक है, तो ये तो कंडक्ट करेगा। चीनी, यहाँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो ऐसे भी करते हैं, आपको पता है, और ये है आपका लवण। तो इसका सही जो आंसर है ये है आपका चीनी, ठीक है। चीनी में बेसिकली आप मिक्स कर दोगे तो वो आपका क्या है कि विद्युत चालन नहीं करता है, ठीक है। अब मतलब ये भी समझना आपको इंपॉर्टेंट है कि जो भी आपका इलेक्ट्रो मतलब जो इसमें आप मिलाए हो, ठीक है, ये एकदम ऐसा मतलब सॉल्वेंट होना चाहिए कि इसमें पहले भी इलेक्ट्रिसिटी पास ना हो, और चीनी मिला दोगे तो उसमें भी पास नहीं होगा। इनडायरेक्टली आपको पूछा है कि सॉल्यूट क्या मिलाया जाए ताकि वो पास ना हो, तो चीनी मिलाओगे तो नहीं होगा, ठीक है। हेबर बहुत बार पूछा गया कि हेबर प्रोसेस क्या है, ठीक है, आपको ये याद रखना है। तो हेबर प्रोसेस जो होता है, हेबर प्रोसेस क्या होता है मैं बता देता हूँ। हेबर प्रोसेस जो होता है बेसिकली अमोनिया का प्रिपरेशन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, अमोनिया। तो अगर आपको पूछा जाए कि हेबर प्रोसेस क्या पूछा है, देख लो, हेबर प्रक्रम किसके उद्योग उत्पादन हेतु होता है, वही पूछा है कि किसके हेबर प्रोसेस किसके मतलब प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है, तो आपको याद रखना ये है आपका अमोनिया, ठीक है। कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है, ठीक है, तो आपको पता है जो सबसे ज्यादा मतलब one of the most powerful acid जो है आपका वो है आपका कौन सा, यहाँ कौन सा, ये एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और ये है आपका हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, ठीक है। तो यहाँ हाइड्रोक्लोरिक नहीं, इसका जो आंसर होगा आपका ये होगा हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, ठीक है। ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? अब यहाँ ध्यान से समझना, यहाँ नाइट्रोजन मत मार देना, ठीक है। यहाँ बोला है ब्रह्मांड में, तो पूरे ब्रह्मांड में वो है आपका हाइड्रोजन, ठीक है। ये सेम क्वेश्चन आ गया I think. चलो अब देखो यहाँ से कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चंस मैंने बेहतरीन क्वेश्चंस लिए, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, ठीक है, तो आपको समझ में आएगा। अब अगेन ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पर कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको हिस्ट्री में देखने को मिलेंगे जो आपको पूरा समझ होना चाहिए इसके लिए। निम्न में से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है? देखो हेक्टर मुनरो, बक्सर का युद्ध, आपको पता होना चाहिए था कि बक्सर का जब युद्ध हुआ था कब हुआ था, 1764 में। तो जो इंग्लिश के साइड से थे आपको पता है वो कौन थे, आपके हेक्टर मुनरो थे, तो ये आपका सही है। लॉर्ड हेस्टिंग एंग्लो नेपाल युद्ध, अगेन ये भी सही है। जब एंग्लो नेपाल युद्ध था तो इंग्लिश के तरफ से कौन थे, तो लॉर्ड हेस्टिंग। लॉर्ड वेलेजली, ठीक है, आपको पता है लॉर्ड वेलेजली, आपको पता है जो फोर्थ जो एंग्लो मैसूर वार होता है जिसमें कि टीपू सुल्तान का क्या हो जाता है, डेथ हो जाता है, ठीक है। तो उस समय कौन थे मतलब गवर्नर जनरल, तो आपको याद रखना है वो भी लॉर्ड वेलेजली एकदम सही है। लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय एंग्लो मराठा युद्ध, तो ये जो है आपका, ये क्या है आपका गलत है, ठीक है। जो थर्ड वाला जो हुआ था वो लॉर्ड हास्टिंग के समय में हुआ था, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। अब मैं थोड़ा इसको जल्दी से रिवाइज करा देता हूँ क्योंकि इसमें आप लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। देखो पहले हम लोग बात कर लेते हैं एंग्लो मराठा। आप मान के चल रहा हूँ कि आपने पढ़ रखा है तो आपके लिए ये रिवीजन है, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनके लिए एक ये नोट हो जाएगा। तो पहले बात करते हैं एंग्लो मराठा वार का। देखो जो तीन बेसिकली एंग्लो मराठा वार हुआ था, ठीक है, जो कि पहला जो हुआ था आपको डेट के साथ में बताता हूँ, ठीक है। जो पहला जो हुआ था 1775 से 1782, 1775 से 82, प्लीज़ लिख लेना, ठीक है। और इसमें जो ट्रीटी हुआ था, ट्रीटी जो साइन हुआ था, ठीक है, जो संधि साइन हुआ था वो था पहला में जो साइन हुआ था ट्रीटी ऑफ सलवाई। बहुत बार पूछा गया कि ट्रीटी ऑफ सलवाई किन के बीच में हुआ था, तो आपको याद रखना है ट्रीटी ऑफ सलवाई जो हुआ था आपका किसके, मराठा और इंग्लिश के बीच में हुआ था, तो ट्रीटी ऑफ सलबाई, ठीक है। और ये कब हुआ था, जब ये खत्म होगा 1782। और इस समय आपके गवर्नर जनरल कौन थे, तो वॉरेन हास्टिंग। एक चीज मैंने आपको समझाया था कि आप गवर्नर जनरल का टाइम पीरियड, या अब मुझे ये नहीं भी कोई बताएगा कि यहाँ मेरे कौन था तभी भी मैं बता दूंगा। बोलो क्यों, क्योंकि जो आपको पता है वॉरेन हास्टिंग का जो टाइमिंग क्या था 1772 से 1785, ठीक है। तो डेफिनेटली इसके बीच में कौन होगा, ये वॉरेन हास्टिंग ही होगा, क्योंकि वॉरेन हास्टिंग का टाइमिंग क्या था 1772 से 1785। ये मैं याद करवाया था, जब भी मैं आपको प्रैक्टिस करवाता हूँ तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि गवर्नर जनरल लोग का टाइम पीरियड आप जरूर याद रखें। तो ये था 1775 से 82 में हुआ था पहला आपका जो एंग्लो मराठा वार हुआ था। और इसमें जो संधि साइन हुई थी वो थी आपका ट्रीटी ऑफ सलवाई 1782, और उसमें गवर्नर जनरल कौन था, वॉरेन हास्टिंग। सेकेंड वाला जो हुआ था आप याद कर लो 1803 से लेके, ठीक है, 05, 18 से 5। और इसमें जो ट्रीटी साइन हुआ था, मतलब संधि जो साइन हुआ था वो था ट्रीटी ऑफ राजपुर घाट, ठीक है, राजपुर घाट, ठीक है। और ये कब साइन हुआ था, तो अगेन जब ये खत्म होगा तभी साइन होगा, तो 1805 में। और इस समय कौन था आपका, तो ये था आपका जॉर्ज बार्लो। गवर्नर जनरल कौन था, तो जॉर्ज बार्लो, बार्लो याद रखिएगा, बार्लो। और तीसरा जो हुआ था, ठीक है, 1817 से लेके, मतलब एंग्लो मराठा वार 1817 से लेके कब हुआ था, 1817 18 से 18 तक, ठीक है। और ये जो हुआ था इसमें कौन सा ट्रीटी साइन हुआ था, तो ये है आपका मंदसर, ठीक है, ट्रीटी ऑफ मंदसर, मंदसर का संधि हुआ था, ठीक है, मंदसर 1818 में। और इस समय कौन था आपका, लॉर्ड हास्टिंग, ठीक है। ये चीज इतना याद रखोगे तो ये इतना याद है। एक इससे बार बार जो क्वेश्चन एक और पूछ लिया जाता है वो ये याद रखिएगा, अगर आपको याद है तो। ये सेकेंड वाला जो हुआ था आपका 1803 से 1805, इसमें एक ट्रीटी साइन होता है जिसको ट्रीटी ऑफ बेसिन बोलते हैं, जो बहुत बार पूछा गया। तो पूछा जाता है कि ट्रीटी ऑफ बेसिन किसके बीच में साइन हुआ था, तो पहले तो आप ये याद रखो कि ट्रीटी ऑफ बेसिन जो हुआ था, ट्रीटी ऑफ बेसिन, ठीक है, ट्रीटी ऑफ बेसिन जो हुआ था BASSEIN, treaty of Bassein 1805 में हुआ था, ठीक है। ट्रीटी ऑफ बेसिन कब हुआ था, 1805 में हुआ था। और ये जो साइन हुआ था किसके बीच में, तो अंग्रेज और किसके बीच में, बाजीराव द्वितीय के बीच में। बहुत बार ये पूछा गया, ठीक है, बाजीराव द्वितीय के बीच में, ठीक है। तो इतना चीज आप याद रखिएगा, राइट। तो इसका जो आंसर गलत हो गया ये है आपका कि लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय एंग्लो मराठा युद्ध के समय कौन था, तो लॉर्ड हास्टिंग था, ठीक है। बाकी ये तीनों सही है। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, स्थायी बंदोबस्त आपको पता है, कॉर्नवालिस वालिस पुलिस ट्रिक से याद किया था, तो स्थायी बंदोबस्त सही है। लॉर्ड वेलेजली पता है सब्सिडरी अलायंस लेके आया था, ये भी सही है। लॉर्ड हेस्टिंग तृतीय एंग्लो मराठा युद्ध, ठीक है, तो तृतीय एंग्लो मराठा, ठीक है, तो ये तृतीय एंग्लो मराठा युद्ध, ठीक है। और जो आपका लास्ट वाला है ये है आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक, ये है 1829 का आपका 17वां रेगुलेशन, ठीक है। अब अगर एक चीज आप ध्यान से देखोगे, सो अगर इसमें हम लोग देख लें, ठीक है, तो I think इसमें तो मुझे सभी सही लग रहे हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, जो कि परमानेंट सेटलमेंट लेके आया था, ठीक है, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस सही है। सहायक संधि that is subsidiary alliance जो कि लॉर्ड वेलेजली लेके आया था। तृतीय, ठीक है, सॉरी ये द्वितीय है ना, ओके ओके ओके, सो ये द्वितीय है एंग्लो मराठा युद्ध। तो द्वितीय में ये आपका याद रखिएगा, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया था कि द्वितीय में जो था ये लॉर्ड हास्टिंग जो था ये थर्ड में था, मैंने आपको ऊपर पढ़ाया। जो सेकंड में तो था वो था आपका जॉर्ज बार्लो, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना और ये सही है। 1829 में 17वां रेगुलेशन विलियम बेंटिक के समय आया था, तो इसका जो गलत है वो है ये, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा वो। निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवादी सदैव बना रहेगा, ठीक है। तो देखो रामगढ़ वाला अधिवेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें अबुल कलाम आजाद, ठीक है, जो कि अगर पूछा जाए कि सबसे यंगेस्ट, सबसे कम उम्र के अगर कोई प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है, अध्यक्ष बने थे इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तो वो कौन थे? अबुल कलाम आजाद, ठीक है, अबुल कलाम आजाद। और ये कहाँ में जो रामगढ़ का अधिवेशन हुआ था इनका, इसमें भी प्रेसिडेंट जो थे यही थे। इस क्वेश्चन पे अगर मैं बात करूँ कि निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद सदैव बना रहेगा, तो ये है आपका कराची अधिवेशन में, ठीक है। शब्द इंपेरियल प्रीफरेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो ये शब्द जो है इंपेरियल प्रीफरेंस का प्रयोग, ठीक है, क्या यूज क्या है, मतलब इसका मतलब क्या है, तो याद रखिएगा इसका जो एग्जैक्टली मतलब अगर आप चारों पर हो गए तो भारत में ब्रिटिश आयात, मतलब जो भी आयात पर दी जा रही विशेष जो भी मतलब उसको स्पेशल डिस्काउंट इनडायरेक्टली बोल सकते हो, उसके कुछ स्पेशल प्रेफरेंस जो दिया जाता था जब भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी जा रही विशेष रियासतों के लिए जो चीज़ बेसिकली उसको हम लोग बोल सकते हैं कि इंपीरियल प्रेफरेंस बोल सकते हैं, ठीक है। एक्चुअली ये सब इंग्लिश वर्ड है, ठीक है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा। निम्नलिखित व्यक्ति में से किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था? ये वो व्यक्ति है, ठीक है, ठीक है, ये वो लेडी है जिन्होंने, ठीक है, जिनको इंडिया का, ठीक है, पहला वोमेन प्रेसिडेंट, मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला वोमेन प्रेसिडेंट इंडियन अगर बोला जाए तो कौन है? सरोजनी नायडू। और इन्होंने ही कहा था कि दो महात्मा का उपाधि इरविन तथा गांधी को दिया था, ठीक है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो आपको याद रखना है वो है आपका अल बुरूनी। आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। खाद्य और कृषि संगठन जिसको हम लोग बोलते हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो यहाँ ही जो है ये है आपका रोम में, ठीक है, कहाँ है आपका? रोम में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा रोम में। ये जिनेवा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ मैक्सिमम जो बहुत सारे हेडक्वार्टर हैं जिसमें one of the most important जो बार बार पूछा जाता है WTO, क्योंकि लोग समझते हैं कि पैसा रिलेटेड वाला जितना चीज़ है वो आपको वाशिंगटन डीसी में है, जैसे कि वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर जो हो गया आपका वाशिंगटन डीसी में है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, मतलब वर्ल्ड बैंक आपने सुना है ना, वर्ल्ड बैंक, ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। वैसे ही अगर आपका IMF international monetary fund का हेडक्वार्टर कहाँ है तो वो भी वाशिंगटन डीसी में। बट ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर जो है आपका जिनेवा में है। इंदिरा गांधी कप का संबंध किससे है? तो आप ऐसा याद रखना है जो इंदिरा गांधी कप का जो संबंध है वो है आपका हॉकी से, ठीक है। सार्थव किसे कहते हैं? जो ये वर्ड है, ठीक है, ये बेसिकली पहले यूज किया जाता था मतलब हिस्ट्री में, तो ये सार्थव किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा व्यापारियों के काफिले को क्या कहा जाता है? तो ये आपका सार्थव कहा जाता है।
उपनिषदों को फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? देखो तो उपनिषद, देखो ये जो किसके शासन काल में हुआ है तो ये होगा शाहजहां। शाहजहां का बेटा था ये दारा शिकोह, आपने उनका नाम सुना होगा दारा शिकोह। और इन्होंने क्वेश्चन घुमा के ही पूछ सकता है कि किसने करवाया था, तो याद रखिएगा कि उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसने करवाया था, तो दारा शिकोह ने। दारा शिकोह किसका बेटा था, तो शाहजहां का, इसलिए इसका किसके शासनकाल में, तो शाहजहां का यहाँ हो जाएगा, ठीक है। बीजक का रचयिता कौन है? ठीक है, तो बीजक का जो रचयिता है ये है आपका कबीर दास। किस राज्य सरकार ने राज्य के लिए 3 राजधानियों के निर्माण की मंजूरी दे दी है? आप बहुत ही न्यूज में तो आपको पता होगा, ये है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। किस भारतीय उद्यमी को ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में, फिर से वही बोला हूँ मैं, करंट अफेयर्स वही डालूंगा जहां से आपको डायरेक्टली क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया, ये बहुत ही न्यूज़ में थी, आपको पता है, ये आपका किरण मजूमदार शॉ। किस भारतीय महिला पहलवान ने हाल ही में रोम रैंकिंग में सीरीज में 223 इवेंट में स्वर्ण पदक जीता? तो ये है आपका विनेश फोगाट। हाल ही में सुर्खियों में रही जेरमोर सुरंग का निर्माण किस राज्य के शासित प्रदेश में हुआ है? ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, नाम क्या है इसका, तो जेरमोर सुरंग, ठीक है, तो ये हुआ है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। सिटी मोमेंट इंडेक्स 2020 में किस शहर को विश्व का सबसे डायनेमिक शहर चुना गया है? तो ये है आपका हैदराबाद। हाल ही में किस देश ने परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल K4, ठीक है, K4 का परीक्षण किया है? तो ये आपको याद रखना है, वो है आपका भारत। और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि भारत ने किया है, इसलिए आपको एक चीज़ और इसके साथ याद रखना है कि इसका जो रेंज कितना है, क्योंकि जो भारत में हुआ है उसको डेफिनेटली उन लोग रेंज भी पूछ लेते हैं, ठीक है। तो आप याद रखिएगा जिसका जो रेंज है 3500 किलोमीटर तक, 3500 किलोमीटर। ग्रीन पीस इंडेक्स की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? वो पहला और दूसरा एक ही स्टेट का है, तो पहला है वो झरी और दूसरा है आपका धनबाद, ठीक है। और ये दोनों जो सिटी है, ठीक है, ये दोनों सिटी कौन सी स्टेट का है? तो झारखंड, ठीक है। तो अगर पूछे, ठीक है, कि सबसे प्रदूषित शहर कौन according to India Greenpeace India के हिसाब से सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है, तो वो है आपका झरिया, और दूसरा कौन है, तो आपका धनबाद, ठीक है। तो ये टोटल आपके 30 क्वेश्चन थे। आशा करता हूँ कि आपको टेस्ट देखिए एकदम बहुत ही अच्छा फील हुआ होगा, और क्वेश्चंस में थोड़ा अपडेट करते रहूँगा, ठीक है। आज तो खैर 30 क्वेश्चन ही हम लोग ने किया है, पर मेनली जो आपका 40 क्वेश्चन का सेट होगा, जिसमें मैक्सिमम 30 से मतलब 30 से 32 तक आपका जीएस के क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपका 10 से 12 क्वेश्चन हमेशा कहाँ से, हिस्ट्री से होगा, बाकी सब मिक्स होगा, प्लस आपका 7 क्वेश्चन से 8 क्वेश्चन आपका करंट अफेयर से होगा। So thank you so much guys. अगर इस चैनल पे नहीं हो तो बस सब्सक्राइब करके जाना है आपको, बाकी कल आपका रूटीन आ जाएगा, उसके हिसाब से हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। और अगर अभी तक हमसे कोर्स में नहीं जुड़े तो मैथ्स एंड रीजनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, जो दरोगा मेंस देने वाले हैं, ठीक है, जो दरोगा मेंस देने वाले हैं। तो आप बैच 2 में अभी ज्वाइन करोगे हमें तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे नंबर दिया WhatsApp, without any single doubt. So thank you so much guys, see you in next lesson. Till study well and study hard. Jai Hind.